इसको बनाने के लिए मैंने तीन मीटर टफेटा कपड़ा लिया है। आप इसे टफेटा या पेपर सिल्क दोनों में कोई भी ले सकते हैं। इसकी पन्ना जो है टफेटा की ये 54 से 60 की होती है। आप कम पन्ने में भी बना सकते हैं, लेकिन नीचे ज्वाइंट आ जाएगा इसमें। मुझे सेम कलर का प्रिंट नहीं मिला, इसलिए मैं ब्लू कलर का ले लिया हूं। साथ में एक प्रॉब्लम और आती है कि अगर सॉफ्ट कपड़ा होता है, नरम कपड़ा होता है, तो उसकी घेरा जो है वो फैल कर नहीं आता है। तो उसके लिए क्या करना है वो भी बताऊंगा मैं। सबसे पहले हम इस तरीके से दो लेयर में कपड़ा को बिछा लेंगे और उसके बाद जितना कपड़ा है हमारा, मैंने तीन मीटर लिया तो तीन मीटर आपको पूरा ले लेना है और पूरे को डबल लेयर में बिछा लेना है। बिछाने के बाद इस साइड से, यानी हमारा ये वाला भाग खुला हुआ है, ये भी खुला हुआ है, ये भी खुला हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इस साइड की भाग लेंगे। देखिए इस साइड से, और इसको ऐसा करके ट्रायंगल फोल्ड करेंगे। ध्यान से समझिएगा, आसानी से आपको कट जाएगा। ऐसे फोल्ड कर लेंगे और अच्छे से इसको सेट कर लेना है आपको। देखिए मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया है और ट्रायंगल का जो पॉइंट है वो इस साइड आएगा, ठीक है, ऐसे। और ये हमारा जो खुला हुआ भाग है ये वाला, वो इस साइड आ जाएगा। तो इसी तरीके से आप भी अच्छे से इसको फोल्ड कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आप पॉइंट ध्यान से समझते चलिएगा, ठीक है। थोड़ा सा मैं आपको इसका मेजरमेंट समझा देता हूं। तो लेंथ जो है हम इसमें 50 रख रहे हैं। अगर छोटी महिला है तो 48 भी कर सकते हैं, लेकिन 50 से ऊपर ही रखना चाहिए। उसके बाद चेस्ट हमारा 34 है और कमर जो है 30 है। थोड़ा सा कमर में लूज रखिएगा, साइड में जिप लगाना है। आर्म होल भी हम बता देते हैं, आर्म होल हमारा 14 इंच है, ठीक है। तो इसको जो लेंगे हम 6 पर लेंगे, ओके। और शोल्डर भी हम बता ही देते हैं, शोल्डर भी हमारा 13 इंच है, इसको हम कट करेंगे 12 इंच। समझ में आ गया, इतना समझ गए? तो इसको हम साइड में रख देते हैं। अब यहाँ पे जो है सबसे पहले कमर की मेजरमेंट होगा। कमर हमारा 30 इंच है, उसमें हम 4 इंच और एक्स्ट्रा कर देंगे, यानी दोनों साइड का 2-2 इंच मार्जिन कर देंगे ताकि लूज टाइट करने में हमें आसानी हो। तो उसके हिसाब से यहाँ पे हम ऐसे नापेंगे, ठीक है। यहाँ पे कहाँ पे आ रहा है हमारा आठ चौक बत्तीस, ठीक है। हमें कितना चाहिए, चार इंच चौंतीस इंच चाहिए, तो 9 इंच लगभग ले लेते हैं हम, 9 चौक छत्तीस इंच हो जाएगा, थोड़ा बहुत कम भी रहेगा चलेगा। तो इसको हम यहाँ पे जो है नापेंगे। अब यहाँ पे एक निशान लगाएंगे, यहां से यहां ऐसे नापेंगे, ये हमारा 10 इंच हो रहा है, हम साढ़े दस कर लेंगे इसको, ठीक है। और फिर से इधर भी हम साढ़े दस करेंगे, पॉइंट टू पॉइंट, और ऐसे राउंड आपको करते चलना है ताकि फॉल जो है अच्छे से आए, समझ गए।
अब इसको हम सीधा कर देते हैं। ये टफेटा सिल्क है तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है कटिंग करने में, आसानी से कट जाता है। उसके बाद लंबाई हमारा 50 इंच है तो उसमें से हम 16 इंच की बॉडी रखेंगे, ठीक है, 16 इंच बॉडी रखेंगे तो उसके बाद माइनस करने पे हमारा जो है वो 34 इंच हो जाएगा। तो उसमें हम 2 इंच और प्लस कर देंगे। 2 इंच क्यों प्लस करेंगे वो भी मैं बता रहा हूं। नीचे हम 1.5 इंच रख रहे हैं और ऊपर आधा इंच रख रहे हैं। 1.5 इंच नीचे अगर हमें चिप मोड़ना है तो भी अच्छे से हो जाएगा, अगर हम पट्टी लगाते हैं नीचे तो भी अच्छे से हो जाएगा। तो उसके हिसाब से हम तो 36 हम यहाँ पे ऐसे लेंगे, 36 यहाँ पे हो गया। देखिए इसी तरीके से हम राउंड में 36 36 करते चले जाएंगे। अब एक बार मैं आपको बता देता हूं कि छोटा पना अगर कपड़ा है तो उसमें भी आ जाएगा। अगर 50 की लंबाई लेते हैं तो, अगर 46 के आसपास है तो थोड़ा सा ज्वाइंट लगेगा, उससे ज्यादा ज्वाइंट नहीं लगेगा, ठीक है। इसको हम अब इस तरीके से जो है अब इसको हम कट कर लेंगे। एक कमर की भाग है और जैसे ही आपका साइज छोटा होगा तो ये जो निशान हमने जो 10 इंच पे लगाया है, ये 10 इंच की जगह साढ़े नौ, नौ, साढ़े आठ ऐसे कमते चला जाएगा। अगर आपका कमर बढ़ रहा है, बड़े साइज का है, तो ये निशान और नीचे की साइड जाएगा। यानी 10 इंच लगाया है तो साढ़े दस, ग्यारह, बारह, जितना पे भी जाके एडजस्ट हो उतना पे आपको एक कटिंग करना है। इसी हिसाब से आप छोटे से छोटे साइज की और बड़े से बड़े साइज की बना सकते हैं, ठीक है। जो बचा हुआ भाग है हम यहाँ पे बैक की पार्ट कटिंग करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम सीधा लाइन ड्रॉ कर दिए। लंबाई हमारा 16 इंच है, इसको हम कट करेंगे 17 इंच पे। अगर साइज छोटा है, बच्चे की साइज बना रहे हैं तो बॉडी की लंबाई आप कम करते जाइएगा, आधा इंच एक इंच, ठीक है। शोल्डर मैंने बताया था कि हमें काटना है 12 इंच पे, 13 इंच हमारा रेडी था तो 1 इंच कम कर देंगे। और यहाँ पे हम आधा इंच शोल्डर डाउन भी करेंगे, ठीक है। और पौने तीन इंच पे यानी 2.75 पे हम गले की चौड़ाई करेंगे, ठीक है। और 4 इंच जो है इस गले की गहराई करेंगे। बैक और फ्रंट दोनों का गला सेम रहेगा। यहां से हम 6 इंच लेंगे। आप आर्म होल कम ज्यादा कर सकते हैं, अनुमान लगा लीजिए कि 14 इंच है तो हम 6 इंच ले रहे हैं, तो उसके हिसाब से आपको कितना लेना चाहिए। जितना भी आपका चेस्ट है उसमें आधा इंच या पाव इंच आपको कम कर देना है चौथे भाग में। समझ लीजिए कि हमारा 34 इंच है तो 8.5 इंच होता है, तो हम इसको 8.25 इंच कटिंग करेंगे, ठीक है। और 2 इंच यहां से हम एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे, हो गया। और इसको यहां से जो है थोड़ा बाहर करके निशान लगाएंगे, देखिए ऐसा।
ऐसा निशान लगाना है। ओके, इतना समझ में आ गया। कमर तीस इंच है तो साढ़े सात इंच होता है, एक इंच इसमें हम डॉट देंगे साढ़े आठ इंच, और फिर से दो इंच यहाँ पे मार्जिन हो जाएगा। यहाँ पे एक इंच हम ऊपर की साइड दे देंगे। कहाँ से देंगे वो भी बता रहा हूं मैं। यहां से आपको नाप लेना है साढ़े तीन इंच, एक इंच, अब यहां से यहां देखिए ऐसा, और ये यहां से ऐसा। पहले हम इसको कट कर लेते हैं और इसको हम साइड में रखते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से बैठा दिया है। आप इसको और एक भी कट कर सकते हैं फ्रंट की पल्ला को। और इस डिजाइन में हम सेम रखेंगे, जितना हमारा बैक है उतना पहले हम इसको सेम कट करेंगे। बैक और फ्रंट की गला दोनों हम साथ में कट कर देंगे। अब ए वाले भाग को हम साइड करेंगे और इसको लेंगे और इसमें हम इस तरीके से क्रॉस करेंगे और फिर इसको हम इस तरीके से देखिए ये हमारा फ्रंट की पार्ट हो गया। अब इसी को रखकर सिर्फ बॉडी के लिए सेम हम अस्तर भी कट कर लेंगे, जो मैं इसमें नहीं बता रहा हूं। अब हमें बाजू कटिंग करना है तो बाजू को जो है हम इस साइड कटिंग करेंगे, देखिए इस साइड से, और इसको यहाँ पे हम फोल्ड कर देंगे जितना में हमारा बाजू आ जाए। या यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक पट्टी निकाल लेंगे बॉडी में लगाने के लिए, तो इसको हम ऐसा कट कर देते हैं। ठीक है, थ्री फोर में हम साढ़े सोलह इंच कट करेंगे, या आप सत्रह इंच भी कट कर सकते हैं। चौदह इंच जैसे है आर्म होल, तो चौदह इंच के आधा होता है सात इंच, तो सात इंच आप इस तरीके से नापिए। देखिए यहां से मैं ये शॉर्टकट वाला तरीका बताता हूं सभी को। सात इंच हम ऐसा मापेंगे, या पहले आप यहाँ पे चार इंच साढ़े तीन इंच पे निशान लगा दीजिए, फिर नापिए तो ज्यादा आसान होगा। ऐसा सात इंच हम यहाँ से ऐसे नापेंगे, यहाँ पे हुआ, उसके बाद दो इंच हम मार्जिन ले लेंगे। ठीक, यहाँ पे सवा पांच इंच, दो इंच मार्जिन। ये एक इंच की कैनवस है। इस कैनवस को घेरे में जो है दामन में नीचे की साइड फ्लेयर में आपको पहले दूसरे और एक कपड़े पे इस तरीके से या सीधे कपड़े पे पट्टी पेस्टिंग कर लेना है। ये दुकान में मिल जाएगा आपको आसानी से। और इसी को नीचे घेरे में अंदर की साइड फोल्ड करना है। उससे क्या होगा कि घेरा आपका फैल कर आएगा, पूरा जो फ्लेयर है वो पूरा छितराएगा एकदम। तो वही मैं बताना चाह रहा था कि क्यों नहीं फैलता है अगर नरम कपड़ा है तो या पहनने के बाद, तो ऐसा करेंगे तो नीचे से फैल जाएगा। तो देखिए लगभग कटिंग हमारा रेडी है। अब हम इसकी स्टिचिंग करने वाले हैं। सिलाई करने के लिए देखिए मैंने ये अस्तर जो है पूरा कट कर लिया है। ये बैक का अस्तर है, जितना है उतना मैंने पूरा कट किया है, ठीक है। और फ्रंट का अस्तर जो है उसको मैं आधा इंच एक्स्ट्रा कट किया है, ज्वाइंट वाली भाग था। अगर आप पूरा आ, कटिंग करते हैं फुल तो अच्छी बात है, नहीं अगर ज्वाइंट आ रहा है तो आधा इंच एक्स्ट्रा रखिएगा। उसके बाद इसको हम एक इंच कम कर देंगे मेन पल्ला को और गले के निशान इस तरीके से लगा देंगे। अब ये मैंने क्यों किया है वो समझ लीजिएगा, सिलाई में ये मेन पार्ट है। ये वाली जो पट्टी है डिजाइन बनाने के लिए मैंने फ्यूजिंग कर लिया है और इसको जो कटिंग किया है मैंने तीन इंच, देखिए मैंने तीन इंच कट कर लिया है और बीच का गैप दो इंच है, यानी आधा इंच इधर मार्जिन छोड़ दिया है, आधा इंच इधर मार्जिन छोड़ दिया है। और इसको हमने यहाँ से यहाँ तक पूरा कट किया है, यहाँ तक गले का भी निशान मैंने लगा दिया है। अब ये जो दो इंच है इसमें एक इंच तो इसका मार्जिन मुड़ के आ जाएगा और एक इंच का गैप रहेगा तो वो फील करेगा, समझे। तो इसके लिए मैंने इसको जो है एक इंच कम कर दिया है। अब इसको हम कट कर देंगे एक इंच जो कम किया है, सिर्फ मेन पल्ले को, ठीक है। और अस्तर को हम सेंटर ज्वाइंट कर लेंगे। अब इसको रखते हैं हम साइड में। दूसरा चीज समझिएगा, इस तरीके से मैंने टीसू का लुप्पी बना लिया है और लुप्पी की साइज लगभग है हमारा इसके हिसाब से सब मापा जोखा है तीन इंच, तीन तीन इंच की लुप्पी कट कर लेना है। और ऐसे देखिए ऐसे दो दो इंच या डेढ़ डेढ़ इंच की गैप छोड़कर इस तरीके से आप इतना गैप छोड़ छोड़कर लगा दीजिएगा इस तरीके से। देखिए डेढ़ इंच पे लगाएंगे तो ज्यादा वेस्ट होगा, ये इधर से लगाएंगे फिर इसको थोड़ा सा नीचे करके और इस तरीके से लगाएंगे इसको लुप्पी को। तो हम इसी तरीके से पूरे में लुप्पी लगा देंगे और उसके बाद मेन पल्ले के साथ इसको ऐसे अटैच कर देंगे यहाँ पे और इसको यहाँ पे ऐसे अटैच कर देंगे, सिलाई लगा देंगे अंदर से और उसके बाद अस्तर से हम गला पलटी कर देंगे, उसके बाद डॉट लगाएंगे। देखिए इस तरीके से मैंने लुप्पी आगे पीछे करके लगा दिया है और उसके बाद इस तरीके से मैंने दोनों पल्ले को सिलाई कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये अस्तर वाली पल्ला लेंगे और इसको सेंटर ज्वाइंट करके और ऐसा करके यहाँ पे गले पे सिलाई लगा के पलटी करेंगे और यहाँ पे डॉट लगा देंगे। बैक में भी हम सेम तरीका करने वाले हैं। देखिए बॉडी कुछ इस तरीके से दिखेगा और डिजाइन भी इस तरीके से दिख रहा है। इसमें मैंने डोरी बनाकर और लगा दिया है, इस तरीके से आप भी डोरी बनाकर लगा देना, ठीक है। और इसमें एक मिस्टेक हुआ है वो मैं आपको समझा दूं जरा सा। यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे तो ये जो है ना, ये कम पड़ रहा है। क्या हुआ है कि यहाँ पे मैंने जो इस पल्ले में, ये दोनों पल्ले में एक इंच जो कम किया था, वो एक इंच आपको कम नहीं करना है, आपको कम करना है आधा इंच, तब जाकर एक इंच कम होगा दोनों मिलाकर। मैंने एक इंच कम किया तो टोटल दो इंच कम हुआ। इसके कारण क्या हुआ कि साइड में और यहाँ पे दोनों जगह पे हमारा मार्जिन थोड़ा कम हो गया है, ठीक है। यहाँ पे मैं कम मार्जिन लेकर एडजस्ट कर दूंगा, लेकिन आपको जो है आधा इंच कम करके कटिंग करना है। या तो आप पूरा रख के कटिंग कीजिए और बाद में छांट लीजिए, तो भी आपका मिस्टेक नहीं होगा मेरे जैसा। अब इसमें क्या करना है, स्लीव्स अटैच करना है और उसके बाद जो हमारा umbrella है वो घेर को हम अटैच करेंगे। देखिए इस तरीके से यहाँ पे ऐसा थोड़ा सा टाइट करके और हम घेर अटैच कर देंगे। उसके बाद साइड की सिलाई लगा देंगे। और ये वाला जो चैन है, देखिए ये वाला चैन पिछले वीडियो में बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, ये इंडिविजुअल जो जीप है इसको हम लेफ्ट साइड में इधर की साइड में लगाते हैं और नीचे से ऊपर की साइड लगाते हैं, ठीक है। नीचे से ऊपर यानी ऊपर से हमारा चैन होगा, ऐसा खींचा जाएगा। तो यहां से हम यहां तक लगाएंगे, वो मैं दिखाऊंगा कि कैसे लगाना है। देखिए मैंने दोनों साइड का सिलाई लगा दिया है और अब इंडिविजुअल जीप लगाने के लिए मैंने यहाँ तक सिलाई लगाया है और यहाँ पे यहाँ तक, यहाँ से यहाँ पूरा मैंने खुला छोड़ दिया है। लगभग ये जो खुला है ये समझ लीजिए आप चौदह से पंद्रह इंच, ग्यारह इंच के आसपास है, ठीक है। अब ये हमारा इंडिविजुअल जीप है, देखिए इसको कैसे लगाना है वो समझिए। ये ऐसा है तो इसको हम नीचे की साइड करेंगे, ऐसा ऐसा कर देंगे, ऐसा खोल लेंगे और हाफ बूट इधर पे फिट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे ऐसा लेंगे, यहाँ पे देखिए, और इसको जो है घुंडी अंदर होना चाहिए, ऐसा करके रख लेंगे। जहां से हमारा निशान है फिटिंग की, वहां से हम इस चैन को हल्के हाथों से लगाते चलेंगे। ध्यान रखना इसको खींच कर नहीं लगाना है, नहीं तो ये छोटा बड़ा हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ऐसा करके इसको हम बाहर निकाल देंगे और फिर से इसको हम ऐसा घुमा लेंगे। देखिए ऐसा घुमा लेंगे और उसके बाद इसको ऐसा करके देखिए, ऐसा करके सेटिंग बैठा लेंगे कि हमारा ये छोटा बड़ा ना हो, ठीक है। ऐसा ऐसा करके देख लेंगे, फिर ऐसा बराबर है। अब यहाँ पे हम सिलाई शुरू करेंगे। अब इधर पे आपको क्या करना है, ऐसे इसको लेना है, इसको ऐसा करके ऐसे बाहर कर लेना है। तो न्यू डिजाइन की umbrella gown बनकर तैयार हो गया है और इसका जो फाइनल लुक है कुछ इस तरीके से दिख रहा है। आपको पसंद आया या नहीं आया कमेंट्स करके जरूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिएगा। आगे आपको किस टाइप की वीडियो चाहिए वो भी हमें कमेंट्स करके बताइएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।